नमस्कार, मैं हूं काजल मिश्रा, स्वागत है आपका N1Live पर। आइए नजर डालते हैं हिमाचल प्रदेश की मुख्य खबरों पर। सेब सीजन के दौरान बागवानों की उपज मंडियों तक आसानी से पहुंचाना सरकार के लिए बन गया है चुनौती। प्राकृतिक आपदा की मार झेल रहे सेब उत्पादक क्षेत्रों के 23 मंडलों में तीन सौ चौहत्तर सड़कें हैं बंद। सड़कें बहाल करने के लिए लगाई गई हैं पाँच सौ बानवे मशीनें। सेब उत्पादक क्षेत्रों के रामपुर मंडल में सबसे अधिक साठ और कुमार सैनन में अड़तीस सड़कें हैं बंद। पांवटा साहिब शिलाई एनएच पर सत्रह दिन बाद बहाल हो गया यातायात। इससे उस क्षेत्र के लोगों को मिली है बड़ी राहत। अब इस सड़क से वाहनों की शुरू हो गई आवाजाही। पिछले दिनों मूसलाधार बारिश से जगह जगह बंद हो गया था नेशनल हाईवे। जिला प्रशासन समेत एनएच प्राधिकरण ने एनएच को खोलने के लिए किए भरपूर प्रयास, लेकिन बार बार लैंडस्लाइड और मलबा गिरने की वजह से बंद हो रही थी सड़क। शिमला जिले के रामपुर उपमंडल की सरपारा पंचायत के कंधार गांव में दो बार बादल फटने से सेब के बगीचों और मकानों को पहुंचा है नुकसान। साथ ही बह गए कई मकान। मकानों में घुस गया पानी, जिससे लोगों को हुई खासी परेशानी। बाढ़ आने से बाढ़ में बह गई गाय, बैल और भेड़ बकरियां। वहीं कई सेब के बगीचों में भी भर गया है पानी। पच्चीस मई से छब्बीस जुलाई उन्नीस सौ निन्यानवे के बीच पाकिस्तान के साथ चली जंग में हिमाचल के बावन वीर सपूतों ने अपने प्राणों की दी आहुति। देश की रक्षा करते करते प्राणों का बलिदान देने वाले इन वीर सपूतों को आज प्रदेश में जगह जगह श्रद्धांजलि देकर इनकी कुर्बानियों को किया जा रहा है याद। शिमला में भी मनाया गया राज्यस्तरीय कारगिल विजय दिवस, जिसमें कारगिल युद्ध के वीरों और शहीदों के परिवारों को किया गया सम्मानित। हिमाचल ने ईटी गवर्नमेंट डिजिटल अवार्ड्स दो हज़ार तेईस में तीन प्रतिष्ठित पुरस्कार जीतकर डिजिटल प्रौद्योगिकी के क्षेत्र में एक बार फिर बनाई है अपनी पहचान। विभिन्न श्रेणियों में राज्य द्वारा की गई अनुकरणीय पहल के लिए हासिल हुए हैं यह पुरस्कार। इन पुरस्कारों में एक स्वर्ण और दो रजत पदक हैं शामिल। टमाटर के दाम बीते कई दिनों से छू रहे आसमान, लेकिन इसी बीच राहत की आई है खबर। टमाटर के दामों में बाईस रुपए प्रति किलो तक दर्ज की गई है गिरावट। बुधवार को सोलन सब्जी मंडी में टमाटर के रेट में दर्ज की गई है यह गिरावट। इस दौरान एक सौ आठ रुपए प्रति किलो तक बिका है ए ग्रेड हिमसोना टमाटर। हिमाचल के लाखों राशन कार्ड धारकों के लिए है राहत भरी खबर। उन्हें अगले माह तीन किलो ज्यादा मिलेगा आटा। अगले माह यानी अगस्त से एपीएल उपभोक्ताओं को प्रति राशन कार्ड मिलेगा चौदह किलो आटा। इससे पहले अप्रैल माह से डिपुओं में उपभोक्ताओं को ग्यारह किलो प्रति राशन कार्ड के हिसाब से दिया जा रहा था आटा। प्रदेश में खाद संकट के बीच शुरू हो गई है इसकी कालाबाजारी। डेढ़ माह से खाद के गोदामों में और खरीद केंद्रों में नहीं हो पाई आपूर्ति। इस बीच कुछ लोग उत्तराखंड से खाद लाकर इसके किसानों से वसूल रहे मनमाने दाम। किसानों को इस समय धान, मक्का, गन्ना और टमाटर आदि फसलों के लिए है खाद की जरूरत, लेकिन किसानों को नहीं मिल रहा है खाद। विश्व कप के पांच मैचों के बाद धर्मशाला को अगले साल टेस्ट मैच की मेजबानी का भी मिल गया है मौका। धर्मशाला स्टेडियम में सात से ग्यारह मार्च को भारत इंग्लैंड के बीच होगा टेस्ट मैच। पच्चीस जनवरी से शुरू होगी भारत और इंग्लैंड के बीच पांच टेस्ट मैचों की सीरीज। धर्मशाला के खाते में आया है अंतिम मैच।
मौसम विभाग द्वारा जारी किए गए ताजा पूर्वानुमान में 28 व 29 जुलाई को राज्य के अधिकांश हिस्सों में गरज के साथ हल्की से मध्यम वर्षा, प्रदेश के निचले और मध्य पहाड़ी जिलों में भारी वर्षा की है संभावना। साथ ही कांगड़ा, चंबा जिलों में जल क्षेत्रों व नालों में अचानक बाढ़ आने की जारी की गई है चेतावनी। सड़कों पर पानी के भरने और लैंडस्लाइड की जताई गई है संभावना। तो ये थी हिमाचल प्रदेश की अब तक की मुख्य खबरें। ऐसी तमाम खबरों से जुड़े रहने के लिए देखते रहिए N1Live.